DU में किसी भी कोर्स में आपको जो है एडमिशन लेने के लिए जो है आखिर क्या एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया होता है तो पूरे डिटेल में आज हम यही बताने वाले हैं, चाहे वो यूजी का हो या फिर जो है पीजी का तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके उनको बटन दबा लीजिएगा, ताकि इसी तरह से और वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों एसोल में जो भी छात्र एडमिशन लेने वाले हैं, चाहे वो यूजी कोर्सेज में हो या फिर जो है पीजी कोर्सेज में तो इसी को लेकर बहुत सारे छात्र जो है कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर जो है कितना परसेंटेज जो है चाहिए होता है अलग अलग कोर्सेज में ताकि हमें जो है एसोल में जो है एडमिशन मिल पाए। तो इसी को जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं। इसका जो है एसोल की तरफ से जो है ये जारी किया गया है एलिजिबिलिटी। तो आखिर हम देखते हैं कि कौन कौन से कोर्सेज में जो है क्या है। तो पहले जो हम यूजी पर चर्चा करेंगे, उसके बाद जो हम पीजी पे आएंगे। तो यहाँ पे जो है अगर आपको यूजी में किसी भी कोर्स में जो है एडमिशन लेना है तो यहाँ पे जो है इसको लेके जो है सिंपल सा जो है एलिजिबिलिटी है। पहले तो आपको जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए सभी के लिए जो है। उसके बाद जो है आपका जो है अगर आप जो है बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में अगर आप एडमिशन लेते हो तो इसमें जो है सिक्सटी फाइव परसेंट जो है आपका ट्वेल्थ में मार्क्स होना चाहिए और साथ में जो है उसके बाद जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स जो है वो मैथमेटिक्स में जो है होना चाहिए। उसी के बाद जो है यहाँ पे आप जो है बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में जो है अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है, यानी कि बीबीए में। उसके बाद जो है अगर आप ओबीसी हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं, कैंडिडेट हैं, तो इसके लिए जो है आपके पास में जो है 58.5 परसेंट मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में और साथ में जो है 54 परसेंट मार्क्स जो है मैथमेटिक्स में होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे जो है बीबीए के लिए जो है अप्लाई कर पाओगे। बाकी एससी और एसटी के लिए जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए और साथ में जो है उनका मैथ होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आप पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी से हैं तो आपको जो है sixty one point seven five percent mark जो है ट्वेल्थ में चाहिए और उसके बाद जो है मैथ में जो है फिफ्टी सेवन परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है बीबीए का जो है कोर्सेज का जो है एलिजिबिलिटी हमने जो है आपको बता दिया है। अब जो हम दूसरे कोर्स पर जो है चलते हैं, तो अब जो हम बताएंगे वो बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ का। तो इसमें अगर आपको जो है एडमिशन लेना है तो मिनिमम जो है आपको ट्वेल्थ में जो है सिक्सटी परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए, साथ में अगर आपका मैथ है तो उसमें जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स जो है होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ के लिए। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो है अगर आप ओबीसी या फिर जो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं तो आपका जो है फिफ्टी फोर पॉइंट जो है मार्क्स होना चाहिए ट्वेल्थ में। उसके बाद जो है मैथ में जो है fifty four point percent mark जो है होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर एस सी एस टी हो तो आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए और आपका जो है मैथ जो है ट्वेल्थ में होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी P W B D candidate के लिए जो है यहाँ पे फिफ्टी सेवन परसेंट मार्क्स है, साथ में जो है मैथ में भी जो है फिफ्टी सेवन परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए, तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये आपको जो है ध्यान रखना है।
अगर आपको जो है बी कॉम ऑनर्स में एडमिशन लेना है एसोल में तो इसमें जो है मिनिमम जो है आपका ट्वेल्थ में जो है 55 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। साथ में जो है आपका जो है मैथ या फिर जो है अकाउंट्स का सब्जेक्ट जो है पढ़ा होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो बी कॉम ऑनर्स में। अगर आप जो है ओबीसी या फिर जो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं तो आपका जो है 49.5 परसेंट मार्क जो है होना चाहिए टोटल। उसके बाद जो है मैथ या फिर जो है अकाउंट जो है सब्जेक्ट आपको जो है ट्वेल्थ में पढ़ा होना चाहिए। उसके बाद जो है बीकॉम ऑनर्स के लिए जो है अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो है अगर आप एससी या फिर जो है एसटी हैं तो आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए और साथ में जो है आपका मैथ या फिर जो है अकाउंट सब्जेक्ट जो है होना चाहिए ट्वेल्थ में। उसके बाद जो है यहाँ पे आप जो है अप्लाई कर पाओगे। साथ में अगर आप जो है P W B D candidate हो तो आपका जो है 52 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए 52.5 परसेंट। और उसके बाद जो है मैथ या फिर जो है अकाउंट्स पढ़ा होना चाहिए, उसके बाद जो है आप जो है बी कॉम ऑनर्स के लिए जो है अप्लाई कर सकते हो। तो ये आपको जो है ध्यान रखना है। बाकी अगर आपको जो है बी ए ऑनर्स इंग्लिश में एडमिशन लेना है एसोल में तो इसके लिए जो है 65 परसेंट जो है ट्वेल्थ में मार्क्स जो है होना चाहिए। तो ये आपको जो है ध्यान रखना है। बाकी अगर आपने जो है इंग्लिश स्कोर पढ़ा हुआ है तो आपको जो है 75 परसेंट जो है सब्जेक्ट में खासकर नंबर होना चाहिए। और साथ में अगर आपका जो है इंग्लिश इलेक्टिव या फिर जो है इंग्लिश फ्लुएंसी था ट्वेल्थ में तो इसमें जो है 65 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। तभी जो है यहाँ पे आप इंग्लिश ऑनर्स में आपको जो है एडमिशन मिलेगा। तो ये आपको जो है ध्यान रखना है। बाकी अगर आप जो है ओबीसी हैं या फिर जो है ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स हैं तो आपको जो है इसमें जो है 67.5 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। ये जो है सिर्फ जो है इंग्लिश कोर में और साथ में आपका ट्वेल्थ में जो है 58.5 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। साथ में अगर आपका जो है इंग्लिश इलेक्टिव या फिर जो है फ्लुएंसी है तो इसमें जो है 58.5 परसेंट जो है ये जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका जो है लैंग्वेज जो है पढ़ा होना चाहिए इंग्लिश, उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आप एससी या फिर जो है एसटी से हैं तो आप जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका जो है इंग्लिश प्लस जो है थ्री एकेडमिक सब्जेक्ट जो है होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो है P W B D candidate के लिए जो है यहाँ पे 61.75 है। इसके बाद जो है आप यहाँ पे इंग्लिश ऑनर्स में जो है अप्लाई कर सकते हो। तो यही जो है आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर आपको जो है B A political science honours में जो है एडमिशन लेना है तो यहाँ पे जो है मिनिमम जो है आपको ट्वेल्थ में जो है फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो यही जो है इसका एलिजिबिलिटी है बीए पॉलिटिकल साइंस में जो है एडमिशन लेने के लिए। बाकी अगर आप ओबीसी या फिर जो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हो तो यहाँ पे जो है आपका 45 परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आप एससी या फिर जो है एसटी हो तो यहाँ पे अगर आप ट्वेल्थ पास हो, आपका जो है थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स भी है तो यहाँ पे आप जो है अप्लाई कर सकते हो।
बाकी अगर आप जो है P W B D candidate हैं तो यहाँ पे जो है forty seven point five percent जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आपको जो है बीए प्रोग्राम में जो है एसओएल में एडमिशन लेना है तो इसमें जो है आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए, उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो है बीकॉम प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो यहाँ पे भी जो है आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से क्यों ना हो तो आप जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर आपको जो है बीकॉम ऑनर्स में जो है इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना है तो इसमें जो है ट्वेल्थ में आपको जो है सिक्सटी परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए, साथ में जो है आपका जो है मैथ जो है पढ़ा होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये जो है जनरल के लिए है, बाकी जो है ओबीसी या फिर जो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए जो है फिफ्टी फोर परसेंट जो है मार्क्स ट्वेल्थ में होना चाहिए, साथ में जो है आपका जो है मैथमेटिक्स सब्जेक्ट जो है पढ़ा होना चाहिए। साथ में जो है अगर आप एस सी एस टी हो तो आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए, उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो है P W B D candidate हैं तो उनके लिए जो है फिफ्टी सेवन परसेंट जो है मार्क्स है यहाँ पे बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स में। तो ये जो है आपको जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया हमने जो है आपको समझा दिया है। अब जो हम बाकी कोर्सेज पे चलेंगे और साथ में जो है एम बी ए पे भी जो हम बताएंगे कि आखिर इसको लेकर जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया क्या है और पूरे डिटेल में जो है समझाने वाले हैं। उससे पहले मैं बता दूँ कि अगर आपको जो है पीजी के बाकी कोर्सेज में लेना है, आपको जो है एमबीए या फिर जो है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस को छोड़ दिया जाए तो अगर आपको जो है बाकी कोर्सेज में जो है एडमिशन लेना है तो इसको लेकर जो एलिजिबिलिटी है वो जो है फिफ्टी परसेंट जो है आपका ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम में जो है आपका जो है लिस्ट जारी किया जाता है। उसके बाद जो है आपका जो है अगर लिस्ट में नाम होता है तो आपको जो है एडमिशन मिल जाता है। बाकी अगर आपको जो है मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि एमबीए में एडमिशन लेना है तो इसको लेकर जो एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है वो जो है आपको मैं बता देता हूँ। तो आपको जो है नीचे आना है, तो नीचे आओगे तो यहाँ पे जो है आपको प्रोस्पेक्टस भी जो है देखने को मिल जाएगा और एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया को जो है आप यहाँ से जो है डाउनलोड करके जो है देख सकते हो। तो यहाँ पे जो है एमबीए के लिए जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया यहाँ से जो है देख सकते हो। यहाँ पे जो है पहला चीज़ ये कि किसी अच्छे यूनिवर्सिटी जिसका जो है मान्यता प्राप्त है वहाँ से आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। उसके बाद जो है ग्रेजुएशन में आपका जो है फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है आपका मार्क्स है। उसके बाद जो है आपका जो है एट्टी परसेंट जो है आपको जो है मार्क्स जो है ग्रेजुएशन का जो है मिलेगा। उसके बाद जो है बीस परसेंट मार्क जो है अगर आपने जो है कहीं पे काम किया हुआ है या फिर जो है आपका जो एक्सपीरियंस है उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको बीस परसेंट जो है मार्क्स मिलता है। तो यही जो है इसी के अकॉर्डिंग जो है आपको जो है सीट अलॉट किया जाता है, यानी कि आपको जो है एसोल में जो है एम बी ए में एडमिशन मिलता है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। बाकी इसका प्रोसेस जो है पूरे डिटेल में यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको आप जो है यहाँ से जान भी सकते हो।
तो यही था एमबीए को लेकर जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब जो हम आते हैं वो जो है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस पे कि आखिर इसको लेकर जो है क्या एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है। सबसे पहले कि इसमें भी जो है आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए, उसके बाद जो है आप यहाँ पे अप्लाई करना है। साथ में जो है इसमें बैचलर भी है और जो है मास्टर कोर्सेज भी, यानी कि दो तरह से कोर्सेज जो है करवाया जाता है। तो बैचलर का अलग जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया और मास्टर का जो है अलग है। बैचलर में जो है आपका जो है किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से जो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका master of the master of library information science में आपका जो है फिफ्टी परसेंट जो है आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से जो है ग्रेजुएशन में मार्क्स होना चाहिए। साथ में जो है आपका फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स जो है अगर आप ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस या फिर जो है पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी से हैं तो आपका जो है होना चाहिए। बाकी जो है अगर आप जो है एस सी एस टी हैं या फिर B L I S C हैं तो आपका जो है मिनिमम जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए। उसके बाद जो है यहाँ पे आप जो है अप्लाई कर सकते हो। तो यही जो है इसका एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है। तो एस के जितने भी कोर्सेज था, चाहे वो यूजी का था या फिर जो है पीजी का, हमने जो है सारे का जो है ऑलरेडी बता दिया है। बाकी जो है पीजी के बाकी कोर्सेज में चाहे वो एमए हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, तो इसमें अगर आपको जो है एडमिशन लेना है या फिर जो है एमकॉम में है तो इसमें जो है आपका जो है ट्वेल्थ जो है ग्रेजुएशन जो है होना चाहिए और इसमें जो है ग्रेजुएशन में आपका जो है फिफ्टी परसेंट टोटल जो है मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है और एंट्रेंस एग्जाम जब आप क्लियर कर लेते हो तो उसका जो है लिस्ट जारी किया जाता है और अगर लिस्ट में आपका जो है नाम होता है तो यहाँ पे जो है आपको एडमिशन मिलता है। तो यही जो है इसका एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया है। तो पूरे डिटेल में आपको जो है समझ में आ गया होगा। बाकी और भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके या फिर डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।